दोस्तों ये है योनेक्स का नया astrox eighty eight D pro badminton racket, वो भी थर्ड जनरेशन वाला। पर्सनली मैं खुद काफी ज्यादा एक्साइटेड था इस रैकेट को लेकर। आज के वीडियो में हम फुल रिव्यू करेंगे रैकेट को, साथ ही साथ मैं इस रैकेट के साथ खेल के भी देखूंगा और मेरा क्या एक्सपीरियंस है वो शेयर करूंगा एंड एट the end हम रेटिंग भी देंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, मेरा नाम है शौर्य, चैनल का नाम है Hi-Tech Badminton और मैं आपका बैडमिंटन खरीदने का एक्सपीरियंस बेटर करना चाहता हूँ। तो सब्सक्राइब बटन में क्लिक कर लो एंड बेल आइकन जरूर दबाना। astrox eighty eight के दो मॉडल आते हैं, astrox eighty eight S and astrox eighty eight D. So S determine करता है स्किल एंड डी डिटरमाइन करता है डोमिनेशन। तो मैं सोचा दोनों को एक साथ रिव्यू कर लेते हैं, लेकिन जहां से मैं ये रैकेट लिया उनके पास astrox eighty eight D का थर्ड जनरेशन तो अवेलेबल था, लेकिन astrox eighty eight S का सेकंड जनरेशन गलती से आ गया था एंड जो थर्ड जनरेशन था एटी एट एस का वो नेक्स्ट वीक तक आएगा बोले थे। तो मैं सोचा फिर ऑनलाइन ले लेता हूँ, तो ऑनलाइन में भी चार पाँच दिन लगता। तो फिर मैं फाइनली सोचा कि पहले एटी एट डी को रिव्यू कर लेते हैं, नेक्स्ट वीडियो में एटी एट एस कर लेंगे। थर्ड जनरेशन हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसके पहले astrox eighty eight के दो मॉडल आ चुके हैं एंड पर्सनली मैं खुद फर्स्ट जनरेशन के दोनों रैकेट से खेल चुका हूं। अच्छा, मैं अपना फर्स्ट इंप्रेशन बताऊं तो जब मैं पहली बार इस रैकेट को देखा तो मुझे इसका लुक डिसेंट लगा। आपको प्रीमियम फील जरूर देगा बट लुक्स उतना अट्रैक्टिव नहीं है मेरे हिसाब से। बाकी मेरे कुछ फ्रेंड्स को काफी अच्छा लगा ये। ये रैकेट मेनली आपको ब्लैक एंड सिल्वर कलर के कॉम्बिनेशन में देखने को मिल जाएगा, जिसके ऊपर टर्कोइश कलर के पैटर्न बने हैं through out the racket. Frame के टॉप में आपको आइसोमेट्रिक लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड इसका जो फ्रेम का साइज है वो एकदम हल्का सा छोटा है, जिसके कारण आपको कॉन्सेंट्रेटेड स्वीट स्पॉट देखने को मिलता है जो पावर को बढ़ाता है। इस साइड दोनों तरफ आपको एस्ट्रॉक्स लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा एंड पीछे में भी सेम टू सेम है। बाकी थ्रू आउट the frame आपको काफी सारे छोटे छोटे लाइन टाइप के पैटर्न बने हुए देखने को मिल जाएंगे। बैलेंस पॉइंट की बात करें तो हमें थोड़ा सा ज्यादा हेड हैवी देखने को मिलता है, माने इस रैकेट का मैक्सिमम वेट इसके फ्रेम में शिफ्टेड है। तो फ्रेम के three o'clock and nine o'clock area में ज्यादा वेट एडेड है, जिसके कारण जो रैकेट का स्टेबिलिटी है जब आप शटल को हिट करते हो वो काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाता है। रैकेट के फ्रेम के टॉप में आपको पावर एसिस बम्पर देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड योनेक्स ने पहली बार इसे फ्रेम के टॉप में यूज किया। वैसे जब हम पहली बार इस रैकेट को पकड़े या खेल के भी देखे ना तो हमें पूरा पता लगता है कि काफी ज्यादा इसका वेट शिफ्टेड है इसके हेड में, जिसके कारण जो रैकेट का पावर है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है, which is good for attacking player. बाकी इसमें आपको सेवेंटी सिक्स ग्रोमेट देखने को मिल जाएंगे। ये एक single piece T joint badminton racket है एंड इसके टी जॉइंट में आपको योनेक्स का लोगो देखने को मिल जाएगा टर्कोइश कलर से। ये हमारा रैकेट का शाफ्ट, यहाँ आपको सबसे पहले रैकेट का मॉडल नेम देखने को मिल जाता है जो कि है एटी एट डी pro.
उसके बाजू में लिखा है मेड इन जापान। वैसे जितने भी योनेक्स के हाई एंड के रैकेट है वो सारे के सारे जापान में बनते हैं। शाफ्ट को थोड़ा सा रोटेट करते हैं, यहाँ लिखा है two G N A M D flex four. तो योनेक्स के ये दो पहले रैकेट है eighty eight S and eighty eight D, जिसमें second generation named flex force use हुआ। ये एक ग्रेफाइट मटेरियल है जो इस रैकेट के शाफ्ट को बनाने के लिए यूज किया गया है। जब हम शटल को हिट करते हैं तो हमारा शाफ्ट बैंड होता है, तो ये क्या करता है हमारे शाफ्ट को बैंड होकर अनबैंड बहुत जल्दी करता है, जिसके कारण हमें रिकवरी मिल जाती है नेक्स्ट शॉट के लिए। इसके बाजू में लिखा है high modulus graphite plus C F R plus ultra P E F. तो जो मटेरियल इसके फ्रेम को बनाने के लिए यूज हुआ है वो है high modulus graphite plus C F R plus tungsten. साथ ही साथ जो सी एफ आर है वो है carbon fibre rubber material. And इसके शाफ्ट को बनाने के लिए यूज हुआ है high modulus graphite plus second generation named flex force plus ultra P E F. ये ultra P E fibre shaft के अंदर रहता है। बेसिकली जब आप कोई शॉट मारते हो, शटल को हिट करते हो, तो जो वाइब्रेशन आता है, जो शॉक आता है, उसको ये एब्जॉर्ब करता है। वैसे जब हम इस रैकेट के साथ खेल रहे थे तो हमें कोई वाइब्रेशन टाइप का फील नहीं हुआ। इसमें आपको अल्ट्रा स्लिम शाफ्ट देखने को मिल जाता है जिसका diameter six point seven M M है। वहीं शाफ्ट की लेंथ की बात करें तो आपको इक्कीस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर देखने को मिल जाता है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो वो लाई करता है मीडियम फ्लेक्सिबल से ज्यादा एंड स्टिफ से थोड़ा कम। एक चीज और, इसमें आपको एनहेंस्ड रोटेशनल जनरेटर सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। यहाँ लिखा है टेन एम एम लॉन्गर, माने इस रैकेट का हैंडल आपको extra ten M M long देखने को मिल जाता है। उसके बाजू में लिखा है ई बी कैप प्लस, तो आपको इसमें एनर्जी बूस्ट कैप प्लस देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो। बेसिकली शाफ्ट को ट्विस्ट होने से बचाता है, साथ ही साथ ये शाफ्ट के परफॉर्मेंस को भी बढ़ाता है। हैंडल कैप के दोनों साइड आपको योनेक्स का लोगो एंड ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। यहाँ आपको कुछ स्पेसिफिकेशन लिखे हुए देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ लिखा है फोर you, जो कि रैकेट का ओवरऑल वेट है, जो कि डिटरमाइन करता है अस्सी से चौरासी पॉइंट नौ ग्राम के बीच में। वैसे जब हम इस रैकेट का वेट किया तो ये हमें तिरासी ग्राम के अराउंड देखने को मिला without string and grip, and ये दोनों को ऐड करने के बाद तिरानवे ग्राम। उसके नीचे लिखा है जी फाइव, जो कि रैकेट का ग्रिप साइज है। फोर you weight category में आपको एक और ग्रिप साइज देखने को मिलता है जो कि है जी सिक्स, लेकिन वो इंडिया में अवेलेबल नहीं होगा। साथ ही साथ इसमें आपको एक और वेट कैटेगरी देखने को मिलता है थ्री you, उसमें आपको तीन ग्रिप साइज देखने को मिलते हैं G four, G five, G six, and जहां तक मेरे को मालूम है वो भी इंडिया में अवेलेबल नहीं होगा। तो इंडिया में बस अवेलेबल होगा फोर you ji five. उसके बाजू में लिखा है ट्वेंटी से ट्वेंटी एट एल बी एस, जो कि रैकेट का स्ट्रिंग टेंशन है, माने आप इस रैकेट में मैक्सिमम ट्वेंटी एट एल बी एस तक लगा सकते हो। वैसे ये योनेक्स का हाई एंड का मेड इन जापान रैकेट है, तो आप इसमें thirty thirty two L B S तक लगा सकते हो। वैसे वर्ल्ड के जो टॉप प्लेयर्स है गिने चुने वो थर्टी फोर एल बी एस तक भी लगाते हैं। हैंडल के नीचे साइड आपको योनेक्स का लोगो देखने को मिल जाएगा, उसके नीचे छोटे अक्षरों में जापान लिखा है। तो चलिए फाइनली रैकेट के प्राइस की बात करें तो ये आपको ट्वेल्व से फोर्टीन थाउजेंड रुपीज के अराउंड देखने को मिल जाएगा। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके ले सकते हो। इसमें आपको प्ले गेम टूर मॉडल भी देखने को मिल जाते हैं जिसके प्राइस थ्री थाउजेंड से स्टार्ट है। तो चलिए अब हम इस रैकेट के साथ खेल लेते हैं और मेरा क्या एक्सपीरियंस है वो शेयर कर लेता हूँ। वैसे हमने इस रैकेट में योनेक्स की B G sixty five titanium string लगाई है at twenty seven point five L B S.
तो जो मैं पहला शॉट इस रैकेट से खेला वो है पैरेलल, कोई दिक्कत नहीं हो रही थी एंड नॉर्मल टच में भी शटल काफी स्पीड जा रही थी। बाकी अगर शटल कंटिन्यू मेरे बैक हैंड साइड आ रही है या फोर हैंड साइड आ रही है तो इजी है मारना, लेकिन शटल अगर अपना डायरेक्शन सडनली चेंज करता है तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। साथ ही साथ आपको उस समय थोड़ा सा और अटेंटिव होना पड़ता है इस रैकेट के साथ। लिफ्ट की बात करूँ तो लिफ्ट करने के टाइम जो कंट्रोल था वो काफी शानदार था, मैं जहां चाह रहा था वहीं शटल जा रही थी एंड उतना एफर्ट नहीं लगाना पड़ा था। नॉर्मल हिट में भी शटल काफी दूर काफी हाई जा रही थी। टॉस में भी अगर आप बहुत अच्छे पोजिशन से शटल को मार रहे हो तो आपको इसमें भी उतना ज्यादा एफर्ट नहीं लगाना पड़ता। नॉर्मली रैकेट के स्विंग एंड पंच से ही आप बहुत अच्छा क्लियर टॉस मार सकते हो, बाकी थोड़ा आउट ऑफ पोजीशन से काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। रैकेट की स्मैश की बात करें तो I just love the power of the racket. मैं पर्सनली बहुत ज्यादा इंप्रेस हूं इस रैकेट के पावर से। वो चाहे आप फुल स्मैश मार रहे हो या हाफ स्मैश मार रहे हो या डीप स्मैश मारने की कोशिश कर रहे हो, सब में आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा। जितने भी योनेक्स के रैकेट अवेलेबल है मार्केट में, मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा हेड हैवी ये वाला रैकेट है। पुराने रैकेट जो बंद हो गए हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो अभी भी मैन्युफैक्चर हो रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। एक पल के लिए अगर कंपेयर करूँ astrox eighty eight D का फर्स्ट जनरेशन वाला, तो वो वाला कुछ ज्यादा ही हेड हैवी था एंड आपको पकड़ने में भी इससे भी ज्यादा हैवी फील होता था। स्मैश की बात करूँ तो दोनों का ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन ये थोड़ा सा लाइट वेट में उतना ही पावर देखने को मिल जाता है। I mean first generation से लाइट वेट। जब मैं पहली बार इस रैकेट से दो घंटे के लिए खेला तो स्टार्टिंग में जो फोर्टी मिनट थे वो मेरे को उतना जमा नहीं, लेकिन उसके बाद मैं काफी कंफर्टेबल हो गया था ये रैकेट से। बाकी एंड एंड में खेलने के टाइम एंड खेलने के बाद मेरे रिस्ट, फोरआर्म एंड शोल्डर में थोड़ा पेन चालू हो गया। ये सोरनेस वाला पेन था क्योंकि मुझे एक्चुअली आदत नहीं है कोई एक्स्ट्रा हेड हैवी रैकेट से खेलने के लिए। पर्सनली मैं खुद इवन बैलेंस रैकेट यूज करता हूँ, तो I think तीन चार दिन लगेगा इस रैकेट को जमने में। तो मैं मेनली डबल्स खेल रहा था जिसमें जो रैकेट का मूवमेंट है वो काफी ज्यादा फास्ट होता है एंड I think singles में ये प्रॉब्लम नहीं आएगी स्टार्टिंग में। बाकी मेरे हिसाब से इस रैकेट को यूज करने के लिए आपके रिस्ट, फोरआर्म एंड बॉडी में बहुत अच्छी स्ट्रेंथ होनी चाहिए, तभी आप इस रैकेट को लंबे समय तक यूज कर सकते हो। ये रैकेट सूटेबल है singles as well as doubles के लिए भी एंड डबल्स में अगर आप most of the time back of the court खेलते हो तो काफी सही रहेगा। एंड हमने देखा है ये रैकेट काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ है डबल्स के लिए, साथ ही साथ मेन सिंगल्स के भी काफी सारे प्लेयर भी यूज कर रहे हैं। सेकंड जनरेशन में भी काफी लोग यूज कर रहे थे एंड now third generation देखते हैं आने वाले समय में कौन कौन प्लेयर यूज करते हैं। ऑल्दो ये तिरानवे ग्राम का रैकेट है स्ट्रिंग एंड ग्रिप को मिला के, लेकिन ये आपको थोड़ा सा हैवी फील होता है। पर्सनली मैं लीनिंग का हल्बर्टेक एट थाउजेंड यूज करता हूँ थ्री you category वाला, एंड उसमें ग्रिप एंड स्ट्रिंग मिला के वो अट्ठानवे ग्राम हो जाता है, लेकिन वो इवन बैलेंस होने के कारण मुझे वो बिल्कुल भी हैवी फील नहीं होता कंपेयर टू this. ये एक एक्स्ट्रा हेड हैवी रैकेट है तो ये थोड़ा सा आपको हैवी फील होगा। बाकी फ्रंट ऑफ the court की बात करूँ तो not the best, लेकिन ठीक था वो भी, वो चाहे ड्रिबल हो गया या टैपिंग हो गया। तो चलिए अब हम इस रैकेट को रेटिंग दे देते हैं आउट ऑफ टेन। तो ड्राइव्स को देंगे सेवन पॉइंट फाइव, टॉस को nine point five, net seven, drop को eight point five, defence seven point five, lift nine, power nine point five and swing को सिक्स पॉइंट एट। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। एंड एक बात बताओ, ये रैकेट को मैंने पर्सनली खरीदा है एंड इस वीडियो को बनाने के लिए काफी ज्यादा पैसे खर्च हो गए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफी हेल्पफुल लगी होगी, काफी अच्छी लगी होगी। तो चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर करना। बाकी जो मैं रैकेट यूज करता हूँ खुद के लिए वो है लीनिंग का हल्बर्टेक एट थाउजेंड। अगर आपको उसका रिव्यू देखना है तो मैं यहाँ दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।